बड़ी खबरों से अपडेट रहने के लिए सब्सक्राइब करें फाइटर न्यूस को और प्रेस करें बेल आइकन को नैशनल टेस्टिंग एजनसी की और से जे एई मेंज के लिए अवेदन करने की तीथी 24 मई तक भड़ा दी गई है भारत सरकार की मानव संसादन विकास मंत्री रमेश फोक्रिया निंशक ने यह जानकरी दी है इसके साथ 16-24 मई की अवदी के बीच अपने आवेदन जमा भी कर सकते हैं और इसे कंप्लीट भी कर सकते हैं इसे पहले जी मैंस की फॉर्म में करेक्शन के लिए 14 अप्रेल की आखरी डेट दी गई थी परधान मंत्री अवास योजना की लक्षय पूरे नय होने से एसीयस ने नराजगी जाहिर की है परधान मंत्री अवास योजना की लक्षय पूरे नहीं होने से नराज A.C.S. रजेश्वर सिंग ने जिलाक लक्षस को पत्तर लेकर 24 मई तक लक्षय पूरा करने की चितावनी दी है इस लापरवाय से शेश परिवारों को योजना से वंचित होना पढ़ सकता है अनिवारे ते अवास सौफ्ट पर सहमती पत्तर दर्ज करने की निर्देश दिये है आशकता पढ़ने पर मैन वित्र मिशीन की मदद से सिंडिंग करने की आदेश दिये है इस योजना में 16,43,380 अवास चिन हित है भिलवाड़ा जिले की गिरडिया में देरात विवाहिता ने फांसी लगा कर जान दे दी पीहर पक्ष ने हत्या किया शंका जताई है एसाई मतुरा सिंग ने बताया कि सीतराम खरोल की पत्नी माया देवी के बीच घड़ी बानने को लेकर विवाध हो गया दीतराम घर से बाहर जाकर लोटा तो दर्वाजा अंदर से बंद था अवाज लगाई तो जवाब नहीं मिला इस पर दर्वाजा तोड़ा तो माया कमरे में फांसी के फंदे पर लटकी थी इधर पीहर पक्ष के लोगों ने हत्या किया शंका जताई है भीलवाड़ा की चितोड़ कोटा नैशनल हाइवे 27 की पॉइंट नंबर 999 पर करीब 13.50 मीटर हिस्सा आश्चरे जनक तरीके से फट गया यह उप्स का स्पैक भी करीब देड़ फिट ऊपर आ गया हाइवे आबु की घ्वालियर तक है लॉक्ट्राण की कारण इन दिनों वाहनों का वागमन काफी कम है राजमार्क प्राधिकर पी डबल्यूडी के अधिकारी सूचना के बाद पहुंचे तब अरोली इवं घनेश्वत टोल नाकों से पेंट्रोलिंग टीमें पहुंची और एक लेन बंद करवाई और दोनों तरफ का ट्रैफिक पोटा भरतपुर की पहाडी में लूट का प्रयास का मामला सामने आया है जानकरी इताना पुलिश मामले की जांच कर रही है बांसवाड़ा चिले में एक अधिकारी द्वारा ग्रूप में श्लील पोस्ट डालने का मामला सामने आया है जानकारी के इंसार अनंदपूरी के नायत तह सीलदार डालचन मेगवाल एक न्यूस ग्रूप में जुड़े हुए थे जिसमें वोने एक अश्लील पोस्ट डाल द मत्स्य अधिकारी सम्विक्षा परिक्षा 2019 का परिणाम खोशित कर दिया है悲ारती दो जून कक विस्तरत अवेदन पतर भरकर दस्टावेजों के साथ आयोग का रहलो को भेज सकेंगी आवेदन मिलने पर इनकी पातरता जाच होगी अलवा चिले की मुंडावर की घाल मेल की अरोप में एक कानून को निलंबित किया गया है रथोड ग्राम पंचायत ने राइपूर गाउं का राशन डीलर ग्रामिनों को राशन देने में गडबड़ी कर दा था जिसके समन्द में ग्रामिनों ने उपखंड़ दिकारी जिला कलक्टर और डीयसू सी शिकायत की थी लेकिन इस मामले की जानकरे मिलने के बाद कानून को पुलदीप चोधरी ने शिकायत करता के साथी से राजी नामा करने के लिए क्यावन सुरुपई और पार्टी की पेशकर्षकी जिसका आओडियो शिकायत करता ने वाइरल कर दिया था उक्ट प्रकार्ण की खबरे मीडिया में आने के बाद परशाशन ने कारवाई करते हुए कानून को पुलदीप चोधरी को निलंबित कर दिया है अलवर्थानाक्षेतर के गुज़र खोहरा गाम में बोरिंग विवात को लेकर पुलिस दल पर हमला करने के मामली में दस महिला सहीत 24 लोगों को गिरफतार किया गया है पुलिस ने बताया कि देवी सिंग गुज़र द्वारा कारवाई की जा रही बोरिंग कराई जा रही थी जिसका कुछ लोग विरोध कर रहे थे सूचना के बाद मौके पर पहुंची पुलिस तो इन लोगों द्वारा पुलिस दल पर पत्राव वे मार्पिट की गई मामली में कुल 24 लोगों को गिरफतार किया गया है लोगण में घरों से चोरी की वार्दाते थम नहीं रही है जैपुर में चोरों ने एक बार फिर चाकसुव्य परताव नगर थाने में दो पड़ी चोरी की वार्दातों को अंजाम दिया खेडी बुज़ूर्ग गाम में ओपर काश शर्मा के मकान से चोर अलमारी में रखे 32,000 रुपे, चार सोने की चूड़ी, सोने का हार्द अतान्या, सोने चान्डी की जेवरात ले गए इनके लावा चोर आटा चक्की वा इनिवेटर को भी खोल कर ले गए सूचना पर पहुंची पुलिस ने प्रात्मी की तर्सकर जाच शुरू की है